अपने ही विवा के उपर सवालों की जड़ी लगाते हुए बता डाला पुलिस प्रिशासन का काला सच। जनपद रामपुर में महिला आरक्षी पद पर तैनात है जिसने अपने ही विभाग के अधिकारियों पर गंभीर आरोप लगाते हुए उच्छ अधिकारियों से नया की गुहार लगाई है। जो काला सच है वही बताने जा रही हूँ खाकी की आर में ये भेडिये छुपे हुए हैं। जो इस चीज की धमकी दिखाते हैं कि हम प्रिशाशन में रहके क्या कर सकते हैं। मेरा मुकदमा नहीं दर्ज कर रहा है खजूर्या थाने का एस सोज है। और उल्टा मुझे धमकी दे रहा था कि गलत सलत रिपोर्ट लगा के मुझे ही सस्पेंट करा देगा। और जिला चेंज करा देगा। जिस अधिकारी को भी मैं अपनी शिकायद करती हूँ तो वह हम पर मुझे मेरी शिकायद कर देता है। मुझे धमकी देता है ुल्टा सस्पेंट कराने की थाने से हटाने की। साथ दिन हो गए होंगे लवभग मेरा प्राथना पत्र रखे रखे खजूर्या थाने में लेकिन उस पर अभ्योग पंजिक्रत नहीं कर रहा है मेरी तो महनत की कमाई का नुक्षान हुआ है तो इन लोगों को दिखाई नहीं दे रहा अंधे हैं और अगर यह किसी को पकड़ के भी लियाते हैं छेतर में से और फिरी में कोई छुट के चला जाता है तो इन्हें रात भर यही दर्द रहता है कि हाँ वहां से एक हजार रुपए नहीं मिले और मेरी पूरी स्कूटी एक लाख रुपए का नुक्षान हो गया अक्सिडेंट कर दिया तोड़ दी दूसरे ने दूसरे ने तोड़ दी लेकिन यह उसके खिलाप मुकदमा करने को तैयार नहीं है और मुझे 5-6 दिन हो गए तो कहां जाओ मैं कहीं नहीं जाओंगी मैं जो हैं उचादिकारियों के भी यही हाल है बेवी सुनवाई नहीं करते तब कोई वीडियो पोस्ट कर देता है कहीं पर तो तब उन्हें लगता रहे हम तो यह कर देते हम तो वो कर देते तो इन लोग हमी को नहीं चलती तो उल्टे मुकदम में हता देते हैं दूसरों को तो इसलिए मैं आप आप सभी से बताना चाहती हूं मेरे पास ऐसा कोई अवैधPressत तहुं को ने उकदमा भी लगा दें क्योंकि लोगों में खास आदत होती है अगर कोई इनके खिलाब बोलता है ना तो इसके स्कूटी विस्कूटी की डिग्गी होई या उसका घर हुआ बहां पर किसी भी आदमी को लगाके ना तमंचा रखवा देंगे या कुछ भी रखवा देंगे यह कि इस प्रिसासन का खाला और कड़वा सच है अब मैं लोगों से बहुत परेशान आ चुकी हूं मेरी कोई सुनवाई नहीं हो रही है आप लोगों से उम्मीद है कि मेरी वीडियो को अधिक से अधिक आप लोग जो है सेयर करें पोस्ट करें रदन टीवी निउस इंडिया द्यूरो बिजिनोर उत्तार प्रदेश